नमस्कार, NCERT Guruji में आपका बहुत बहुत स्वागत है। यह है क्लास सिक्स की हिंदी की किताब वसंत का चैप्टर 16 अध्याय 16 Van ke marg me. इसमें कुल आठ लाइनें हैं, चार यहाँ आपके सामने है और चार नीचे यहाँ है। इसके एक एक शब्द को समझना बड़ा जरूरी है, तब आप इसका मतलब समझ पाएंगे। ये जितने भी शब्द मैंने हाईलाइट कर रखे हैं इसका मैं मतलब बताऊंगा, भावार्थ भी बताऊंगा। इससे पहले थोड़ा कॉन्टेक्स्ट समझते हैं, बात कब की हो रही है इसमें। तो राम, Lakshman और Sita जब महल से वन के लिए जा रहे थे अपना वनवास शुरू करने के लिए, ये उस समय की कहानी है, उस समय का वर्णन है इसमें। उन्हें किस तरह के कष्ट हुए ये बताया गया है इस सवैये में। आइए इसे पढ़ते हैं। पुरते निकसी रघुबीर बधु, धरि धीर दय मग में डगद्वय, झलकी भरी भाल कनी जलकी, पुट सूखी गए मधुराधर वै। पुर ते मतलब नगर से, पुर नगर को कहते हैं, ते मतलब से, निकसी मतलब निकली, रघुबीर बधु, रघुबीर कहते हैं भगवान राम को, और भगवान राम की बधु कौन है, पत्नी कौन है, माता Sita है। तो Sita माँ नगर से निकली, धरी धीर, धरी मतलब धारण करना और धीर मतलब धीरज, धीरज धारण करके, दये मग, मग कहते हैं रास्ते को, रास्ते में उन्होंने अपने पैर दिए, रास्ते में अपने पैर रखे, डग, डग पैर को कहते हैं और द्वय मतलब दो, मतलब अपने दोनों पैर धीरज धारण करके उन्होंने रास्ते में रखे। झलकी भरी भाल कनी जलकी, पुटी सूख गए मधुराधर वे। झलकी मतलब दिखाई दी, एक झलक दिखाई दी। भरी, भरी मतलब भरी हुई, फुल। भाल सर को कहते हैं, और कनी, कनी मतलब कण, जल का मतलब पानी। तो माता Sita के भरे हुए सर पे पानी की बूंद दिखाई दी। पुट सूख गए मधुराधर वे, पुट कहते हैं होठ को, सूख गए, मधुराधर का मतलब भी है कोमल होठ। तो Sita माँ के सर पे पानी की बूंदें दिखाई दी और उनके मधुर होठ सूख गए। फिर बुझती है, चलनो अब केतिक पर्णकुटी करिहों कित हुए। फिर मतलब फिर, बूझती है मतलब पूछती है, चलनो मतलब चलना है, केतिक मतलब कितना, पर्णकुटी पत्तों की कुटिया, करी है मतलब बनाइएगा, कित मतलब कहाँ। तो जब वे थक गई, उनके माथे से पसीने आने लगे, तब वे पूछती हैं राम से कि अब और कितना चलिएगा और पर्णकुटी कहाँ बनानी है। तिय की लखी आतुरता पिय की अखियां अति चारु चली जलचोय। तिय मतलब पत्नी, लखी मतलब देखकर, आतुरता मतलब व्याकुलता। तो अपने पत्नी की व्याकुलता देखकर, पिय प्रियतम को कहते हैं, यहाँ पे ये राम हैं, तो अपने पत्नी की व्याकुलता देखकर राम की सुंदर आंखों में, चारु सुंदर को कहते हैं, राम की सुंदर आंखों में जल आ गए, आंसू आ गए। तो यहाँ एक एक शब्द का मतलब लिखा है, आप चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। इसकी व्याख्या है, नगर से निकलते ही राम की पत्नी Sita थोड़ी दूर चलने के बाद थक जाती हैं, उनके माथे से पसीना आने लगता है तथा उनके कोमल होठ सूख जाते हैं। वे राम से पूछती हैं कि अब और कितनी दूर चलना है तथा पर्णकुटी कहाँ बनानी है। उनकी इस व्याकुलता को देखकर श्री राम की आंखों में आंसू भर आते हैं। ठीक है, अब अगले स्टैंजा पे आते हैं।
जल को गए लखनु हैं लरिका परिखौ, पिय छाह धरिक हुए ठाढ़े। लखनु Lakshman को कह रहे हैं, जल को गए हैं मतलब Lakshman जल लाने गए हैं, हैं लरिका परिखौ, लरिका लड़के को कहते हैं, परिखौ मतलब इंतजार करना, वे लड़के का Lakshman का इंतजार कर रहे हैं। कौन इंतजार कर रहे हैं? राम इंतजार कर रहे हैं। और माता Sita के पर्सपेक्टिव से क्या है कि पिय छाह धरिक हुए ठाढ़े, पिय जो प्रियतम है वे छांव में, पेड़ की छांव में कुछ समय के लिए खड़े हैं। पोंछ पसेऊ मतलब पसीना पोंछी बयारी करो, हवा करके पसीना पोंछी। माता Sita ने हवा की मदद से भगवान राम के पसीने को पोंछा। और पाए पखाड़ी हों बुभुरी डारे, और पांव पखाड़ा मतलब पांव धोया बालू डाल के, भुभुरी बालू को कहते हैं, ढाड़े मतलब डाल के, बालू से उनके पांव को धोया। तुलसी रघुबीर प्रियाश्रम जानी, कै बैठ विलंब लोकंटक काढ़े। ये Tulsidas ने लिखी है, इसलिए तुलसी उन्होंने यहाँ पे अपना नाम इंक्लूड किया है। रघुबीर भगवान राम को कहते हैं। तो राम ने प्रियाश्रम, प्रिया उनकी जो प्रिय पत्नी है, उनके श्रम को जान के, उनके मेहनत को जान के समय लेकर वे बैठ गए और माता Sita के पैरों से कांटे निकाले उन्होंने। कंटक कांटे वो कहते हैं और काढ़े मतलब निकालना। जानकी नाह को नेह लख्यो, पुलको तनु बारी बिलोचन बाढ़े। माता जानकी ने भगवान राम के स्नेह को देखा, नेह मतलब प्रेम, स्नेह, लख्यो मतलब देखा, पुलको तनु, तनु शरीर को कहते हैं, और पुलको उनका शरीर पुलकित हो गया, खुश हो गया इस प्रेम को देखकर। राम ने जो कांटे निकाले इसे देख के। बारी बिलोचन बाढ़े, बारी आंसू को कहते हैं और बिलोचन मतलब आंख, मतलब आंख से आंसू आ गए, उनका शरीर इस तरह पुलकित हुआ। अगेन ये शब्दार्थ हैं इसके, आप चाहें तो इसकी फोटो ले सकते हैं, व्याख्या मैं समझाता हूँ। Lakshman पानी लाने गए हैं और श्री राम एक पेड़ की छाया में खड़े होकर उनका इंतजार कर रहे हैं। माता Sita हवा से उनके पसीने को सुखाती हैं और बालू से उनके पैर धोती हैं। श्री राम माता Sita की इस मेहनत और व्याकुलता को देखकर कुछ देर पेड़ की छाया में बैठकर उनके पैरों से कांटे निकालने लगते हैं। Sita उन्हें प्रेम पूर्वक देखती है और पुलकित हो जाती हैं, खुश हो जाती हैं और उनके आंखों में आंसू आ जाते हैं। मुझे उम्मीद है आपको ये समझ आए होंगे। वीडियो पसंद आई तो इसे लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।